आज हम आपको कैसे परिवार से मिलाएंगे जिस परिवार में एक ऐसी घटना घटी है जिस घटना को देखने के बाद आप भी सोचने पर मजबूर हो जाएंगे कि क्या ऐसा भी हो सकता है। आपको बता दें कि आज जिस परिवार से हम बात करेंगे, यहाँ एक ऐसी घटना घटी है कि यहाँ सास और बहू में बात विवाद होता है और बात करते करते विवाद इतना ज़्यादा बढ़ जाता है कि अंत में एक माँ अपने बेटी और एक पत्नी अपने पति को खो बैठती है। ऐसी ये घटना घटी है। आखिर कैसे एक माँ का बेटा उसकी नज़र से कैसे दूर हुआ और एक पत्नी की नज़र से उसका पति कैसे दूर हो गया, ये आज आपको हम दिखाएंगे। आप देख सकते हैं कि हमारे बीच एक बुजुर्ग माता जी मौजूद हैं जिनका रो रो कर बुरा हाल है और इनका जो बेटा है लगभग आज पंद्रह दिनों से इनकी नज़रों से दूर है। काफ़ी खोजबीन कर रही हैं, लगातार दर दर की ठोकरें खा रही हैं, सभी जगह जा रही हैं, पुलिस प्रशासन के पास जा रही हैं, लोगों से हाथ जोड़कर विनती कर रही हैं, गुहार लगा रही हैं, फिर भी इनका बेटा अभी तक इन्हें नहीं मिल पाया है। अब ये काफ़ी प्रयास में जुटी हुई हैं और आपको बता दें कि इनकी बेटी के घर से जाने के बाद सिर्फ इन्हीं का नहीं बल्कि इस परिवार के हर सदस्य का रो रो कर बुरा हाल है। यहाँ तक कि इन्होंने अपनी बेटी की शादी बड़ी धूमधाम से की थी और आज ऐसा दिन आया है कि एक पत्नी की नज़र से उसका पति दूर है। आखिर ऐसा क्या घटना घटा जिसकी वजह से आज ये दिन देखने को मिल रहा है। तो आइए देर ना करते हुए हम इनसे बात करेंगे और जानेंगे घटना की सच्चाई क्या है। लेकिन कुछ भी बात करने से पहले मैं अपने नए दर्शकों को परिचय दे दूं। नमस्कार, मैं नितिन तिवारी और आप देखना शुरू कर चुके हैं NEWS TV SIWAN। आपको बता दें कि आज NEWS TV SIWAN चैनल की जो टीमें पहुंची हुई है सिवान जिले के भगवानपुर हाट थाना क्षेत्र के सारीपट्टी गांव में। आज हम जहां बैठे हुए हैं ये भगवानपुर हाट थाना क्षेत्र के सारीपट्टी गांव है। इस गांव की एक बुजुर्ग माता जी हमारे बीच मौजूद हैं जिनका रो रो कर काफ़ी बुरा हाल है। इनका जो बेटा है आज पंद्रह दिनों से इनकी नज़रों से दूर है। हालांकि इनसे बात करने से पहले मैं आपको थोड़ा सा हिंट्स दे देते हैं। आपको बता दें कि इसके कुछ दिन पहले मैंने एक आपको खबर दिखाई थी जो कि भगवानपुर हाट थाना क्षेत्र के भेड़वनिया तरवार गांव की खबर थी, जहां एक पत्नी अपने पति के लिए दर दर की ठोकरें खाकर अपने पति को खोज रही थी, फिर उनका पति जो है अभी तक मिल नहीं पाया है। आपने देखा होगा कि उसमें किस तरह से वो महिला अपने ही सासू माँ पर काफ़ी बड़े बड़े आरोप लगा रही थी। वो ये कहते दिख रही थी कि आज अगर उसका पति उसके नज़रों से दूर है तो उसमें कहीं ना कहीं उस सासू माँ का उसका हाथ है, जिसकी वजह से आज उसका पति घर से गायब है।
हमने बात किया था तो बात से ये पता चला था कि 2018 में इन्होंने अपने बेटे की शादी बड़ी धूमधाम से की थी। दो महीने लगभग प्यार से दोनों पति पत्नी अपनी ज़िंदगी गुजार रहे थे। अचानक सासू माँ के द्वारा प्रताड़ित होने किया जाने लगा, जिसकी वजह से दोनों पति पत्नी घर छोड़कर शिमला चले गए थे। लेकिन इसी 25 अप्रैल को अचानक ये अपने बेटे को फ़ोन करती हैं और 26 अप्रैल को इनका बेटा मोबाइल को तोड़ते हुए घर से गायब हो जाता है। आज पंद्रह दिन हो गए, फिर भी आज इनका बेटा इनकी नज़रों से दूर है। आपको बता दें कि ये जो आरोप था, ये आरोप मैं नहीं बल्कि इनकी जो बहू थी वो लगाई थी। तो आज NEWS TV SIWAN चैनल की टीम आज इनके आवास पर आई है और आज बात करने का प्रयास कर रही है, जानने का ये प्रयास कर रही है कि वाकई जो इनकी बहू आरोप लगाई थी वा, वाकई बात सत्य है। तो कई सारे सवाल होंगे और सभी सवालों के जवाब जानने के लिए आइए देर ना करते हुए हम बात करते हुए जानते हैं का क्या कुछ कहना है। क्या नाम माता जी आपका?
शमसा खातून सारीपट्टी भगवानपुर
घर कहाँ पड़ी? थाना? और बेटा का नाम हो?
कलामुद्दीन
अच्छा, अपना बेटा के रुआ शादी कहाँ के ले रहनी हो?
तरवार भिड़वनिया
कहाँ पड़े लई? कौन थाना में?
तरवा ओ भगवानपुर थाना पड़ेला तरवार के।
अच्छा, के, केकरा साथ शादी के रहनी हो? का नाम उनका?
ए अफरीना खातून के।
आ, उनकर पापा के का नाम पड़ी?
ए, अनवर हुसैन।
अनवर हुसैन।
हाँ।
अरोरा मालिक के?
दीन मोहम्मद।
ई बताई कि आ, का घटना घटल कि आज बेटा और पंद्रह दिन से रौरा नजर से दूर बढ़े?
सर हमरा से नजर से दूर बा झगड़ा झुगड़ी क के हमर लइका लेके भाग गइली। भागला के बाद में उ का जाने का कइलो का धइलो हमरा के रोक लगावता लोग। सास हमार हटा देली हमरा लगे ना फोन बा ना नंबर बा भाई।
अच्छा,
अब खेद के आ, आ दौड़ल फिरतनी हमहूँ ओजवा से फोन करतारी ओने के जे से आ पता लगा के हमरा के गाड़ी देतारी हम जहें तहें भाग रहल बानी। जननी हमार लइका कहीं होखे निमन से हमरा गोद आ जाओ। जननी हम बहुत दुख में बानी हमरा अच्छा नइखे लागत।
अच्छा, ई बताई कि राउर जोन बहू बाड़ी उ साफ तौर पर आरोपी लगावत रही कि अ, जब से उनका शादी भइल बा दू महीना कम से कम ही रुकल बाड़ी है ससुराल में, ओकरा बाद रउआ मारा तानी पीटा तानी उनकरे के नाम उनका अपना बेटो के मारतानी, जकरा वजह से उ शिमला भागली। का वाकई बात सत्य बा?
ना सर ई बात ना ह।
हम्म,
हम सर हम कहाँ तलक ओकरा के रखलही बानी घेर के उल्टे में उहे झगड़ा झोंटा झोटी लड़की सबसे करेले मारा मारी आ भाग रह जाले कहीं लेके।
अच्छा।
हम अपन लइका छोड़ देनी जे एहू से अपन कहीं सुख शांति से रह खो पीऊ तबो सुख शांति से जहाँ लेके गइल तहाँ से ना रखलक हमरा लइका के।
हम्म हम्म
हमरा फोन आइल केहू कहलक तो हम सुननी तो हम जहें तहें अपन खोजतनी पता लगवावतनी।
हम्म
हमार लइका खाली हमरा लगे आ जाओ कहीं से होके कहीं पता लागे केहू पहुँच के हमरा लोग खबर दी हम अपन लइका लियाएब कहीं से।
चलिए ये बताई कि अ, जैसे कि रउआ कहतनी कि ना ऐसा कोनो बात ना रहे एक आरोप और और बहु रउआ पर लगेले बाड़ी कि अ, यही पच्चीस अप्रैल के रउआ अपना बेटा के फोन के रहनी हो और छब्बीस अप्रैल के बेटा और मोबाइल तोड़ के और घर से गायब हो गए, इमे कहाँ तक सत्य बात बटे?
ना सॉरी बात ना हमरा लगे लइका फोन नइखे कइले इ झूठ बोलतैया। हमरा के केहू फंसावे खातिर हमरा के हमरा लगे ना फोन बा ना हम धरावे के हाल जानिले। कोई बात करा दी कहीं से नैहर ससुरा से आई तो बाकी हमरा लगे फोन तुन नइखे हम ना हाल जानिले।
हम्म। रउआ बेटा से कितना दिन हो गइल बात कैला?
हाँ। बेटा से हमरा गइलन तबही के बात कइले बाड़न घर से बोलेला गइलन तब से हमरा लगे फोन तुन नइखे आवत हमरा लगे।
सच बतानी या झूठ बोलतनी?
ना साँच भाई, हमार गांव नगर जे कह दी सारी पट्टी के जे हाँ ई बात साँच है चाहे झूठ ह हम नइखी बतौले आ ना हम कहतनी।
ना गांव में काहे बताई बात तो रउआ करत होखे हम।
ना ना बात हमरा लगे ना होला, हम बाते ना कइले केहू से।
अच्छा, क- सच बोलते रउआ अपना बेटा से बात ना करत रहनी हो
हाँ हाँ ना हम बात नइखी कइले सर हम बात किसी हालत से नइखी कइले।
हम्म।
ओजा से केहू के लगे फोन आइल त लोग कहलक तब हम अपन जहें तहें हम देखतानी आ ढूंढतानी तबो बहू कहली जे ना तू नन झूठ बोल आ हम खोजतानी तू जन खोज तू अस्थिर रह।
हम्म। अच्छा।
हम कहाँ अस्थिर बानी हमार लइका ह हमार लइका भुलाइल बा तो हम तो खोजबे करब जहें तहें।
हम्म। अच्छा का लगाता कि का सम, ए, समस्या आइल हुई, का बात भइल होगी जेकरा वजह से बेटा
अब भगवान बतइहन जे का समस्या भइल लोग के दू बेकत में आ हमरा लइका गुम क दिया। हम नइखी जानत हम एतने भर जानतनी जे हमरा लइका चाही कहीं से खोज के लिया के देव।
अच्छा रउरा बेटा में और रउरा बहू में ए, पटरी उटरी खात रहे कि ना खात रहे?
ना पटरी उहे ना खा करत लिह। हम कहम जे अवर उ करिहन अवर तो हम का बताएम निमने बात सिखाएब तो हमरा के गारी दिहन मारा मारी करे लगिहन तो उनका के हम फरका क देनी तबो चैन के ना रोटी बेटा के खाए दिहन ना हमरा के खाए दिहन।
हम्म। अच्छा।
हाँ हमरा के लइका हमार भुलवले बड़ी उ हमरा कहीं से लइका चाही हमरा।
ई जाने के हम प्रयास करेम कि जब से शादी रो अपना बेटा कैनी हो ओकरा कितना दिन के बाद ए घर में लड़ाई झगड़ा होए लागल?
एक महीना के बाद से उ अपने मुँह फुलावे लगली आ झगड़ा रगड़ा करे लगली।
अच्छा अच्छा।
हम मजदूरा आमदी हई, हम मजदूरी करे जाइले, हम आएम तो कहेम जे कहाँ बाड़ू बहू तो उ बतैबे ना करी बोलबे ना करी तो हमर लड़की काढ़ के देली से हम अपन खा लीले, पी लीले, हम अपन जहाँ मन करला तहाँ रहिले।
हम्म।
बाकी हमरा बहू से हमरा पटरी ना खाला उ झगड़ा रगड़ा करिहन बेटो से हमरो से बेटा से झगड़ा करिहन तो हम आएम छोड़ावे तो लगिहन भागा पराया कहिहन जे इहे मारा मारी कैली है झगड़ा। गाँव नगर के लोग सुनेला काहे एंगा करत तारू हम कही ना बाबू मारा मारी करतिया ना तो हम कोई से देखाइयो दिले सुनाइयो दिले।
हम्म अच्छा एक बहू काहे अपना सास से झगड़ा करे का रीजन हो सकता है एमे?
उहे उहे बताई जे काहे डिसीजन हो गइल उहे बताई जे का हमरा से भुलाइल बा ओकरा का भइल बा। लड़का से कमा के देते बा फरको क देहनी त आ ओ लड़का से फरको कैला पर चैन से ओ लड़का के ना रहे देतलक या ना रहतिया।
हम्म
सिमलो लेके भागल त केंगा का कैलक का ना धैलक लइका हमरा से बात नइखे करत आ ना कइले बा।
तो रौ- रउरा का लागता जौना हिसाब से रउर बेटा ए, आज लगभग पंद्रह दिन से घर से गायब बड़े, एमे का रउआ लागता कैसे गायब भइले, का भइल होई अइसन?
सर हम नइखी जानत, उ बुझो हमर लइका कटलक कि बेचलक कि का कैलक। हमरा अब एथी बा, हम मजदूरा आमदी हम कमाई ले खियाई ले विकलांग हमर मरद बाड़े। अब हमरा लइका के जहाँ से मन करे तहाँ से हमरा के खोज के दी आ चाहे केहू बताई तो हम लियाम जाके लइका हमरा उ नइखे।
यानी रउआ का लागता कि रउरा बहू के हाथ बका एमे?
हाँ बउए के हाथ में तबे नु जे का कैलक के कटलक कि बेचलक अब उहे नु जानती है जे कहाँ का कैलक।
अच्छा कैसे रउआ कह सकतानी कि बहू के हाथ बाटे क्योंकि बहू तो अपना सास पर आरोप लगावतरी।
बहू तो लेके उहे भागल तो हम का जानतनी जे बहू कहाँ लेके गइली का कैली का धैली कि काट पेट के बिक देली हमरा बच्चा के। अब हम रोइए ढोक के का करम।
चलिए बहुत बहुत धन्यवाद। आपने देखा कि आज NEWSTVSIWAN चैनल की जो टीम है वो भगवानपुर हाट थाना क्षेत्र के सारी पट्टी गांव में पहुंची हुई है और एक लाचार माता जी से बात करने का प्रयास की है, जिनका बेटा आज लगभग पंद्रह दिनों से इनकी नज़रों से दूर है। बता दें कि इनका बेटा जो है शिमला से गायब हुआ है और अभी तक ना वो अपने ससुराल और ना ही अपने वो घर आया है, जिसको लेकर दोनों घर के लोग काफ़ी परेशान हैं, काफ़ी खोजबीन कर रहे हैं, लेकिन इनका बेटा नहीं मिल पा रहा है। आपने देखा होगा कि हमने इनकी बहू से बात किया था, उन्होंने ये आरोप लगाया था कि पन-, 25 अप्रैल को ये फ़ोन करते अपने बेटे को और 26 अप्रैल को वो मोबाइल को तोड़ते हुए घर से गायब हो जाता है। काफ़ी बड़े-बड़े गंभीर आरोप लगे थे इन पे। और जब आज NEWSTVSIWAN चैनल की टीम इनसे बात करने का प्रयास की तो ये अपने बहू पर आरोप लगा रही हैं। तो कई सारे सवाल थे और सभी सवालों के जवाब आज NEWSTVSIWAN चैनल की टीम इस माता से जानने का प्रयास किया है और आपने सुना भी। अब आप लोग इस खबर को देखिए और अंदाज़ा लगा सकते हैं कि कौन इसमें सत्य बोला है, कौन झूठ बोला है। ये तो खबर देखने के बाद आप लोग खुद ही पता लगा सकते हैं। तो चलिए बस इसी तरह हमारे बीच बने रहिए, हम आपके बीच इसी तरह की और भी नई नई और ताज़ा ताज़ा खबरों की अपडेट समय समय पर देते रहेंगे। अगर चैनल पर नए तो जल्दी हमारे यूट्यूब चैनल NEWSTVSIWAN को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन घंटी को जरूर दबाइएगा ताकि जब भी कोई ताज़ा खबर की अपडेट आए उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके। तो नई नई ताज़ा ताज़ा और लोकल खबरों की अपडेट पाने के लिए देखते रहिए NEWSTVSIWAN से संवाददाता नितिन तिवारी की रिपोर्ट।